दिवे हिमाचल टीवी में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं आज दुपहर हिमाचल आईए शुरुआत करते हैं दुपहर तक की कुछ चुनिंदा खबरों से यूक्रेन से अब तक उना के कितने चात्र पहुँच चुके घर यूक्रेन से वतन लोटी पॉंड़ा साहिब की दो चात्राएं बताई क्या रहे अनुभाव OPS बहाली करवाकर ही रहेंगे चाहे कुछ भी परिणाम भुकतने पड़े सोलन में एक ATM के साथ शात्र क्या कर गए मंडी शिवरात्री के लिए निकले देव विश्णु नारायन बाइला और माता गाड़ा दुर्गाजी और अब खबरें विस्तार से यूक्रेन पर रूस के तेज होते हमलों के बीच भारती चात्र चात्राओं की वापसी शुरू हो चुकी है पिछले 12 घंटो के दौरान जिलाए उना के चार चात्र चात्राओं युक्रेन से वापस घर लोट चुके हैं जबकि अने चात्र चात्राओं की वतन बाप सी के लिए जिला परशासिन लगातार के इंडर सरकार से संपर्क बनाए होए है दूसरी तरफ यूक्रेन में फसे चात्र चात्राओं के अभिभावकों में भी तनाव लगातार बढ़ता जा रहा है जिला प्रशासिन में अभिभावकों से धैरे रखने की अतिनिती है और कहा है कि जिला प्रशास इन चात्र शात्राओं की वापसी के लिए पूरी तहे से संजीदा है हमारे बचे 25 चातर शातरा हैं उनसे हम संपर करके अपडेट ले रहे हैं कि वे कहां पहुंचे हैं और क्या जो इवैक्वेशन के लिए फ्लाइट चेली जारी उनको जो भी बोर्ट करेंगे तो उसका अपडेट जो है वह हम अपने डिजास्टर सेल के Divya Himachal presents Godrej No. 1 Ms. Himachal 2021-22 powered by Arne University beauty partner Rosa Harbal The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams Hi everyone, I am Ravi Tania Sharma, Ms. Himachal 2020 first runner-up Winning this title was just like a dream come true I have had an amazing journey and this platform gave me a plethora of opportunities Now Divya Himachal is back with another season of Ms. Himachal और एक बहुत ही शांदार और सुनेहरा मौका है जिसमें आप अपने तैलेंट, शौक और ज़जबे को बिखेर सकती हैं और एक नया मुकाम हासिल कर सकती हैं So do not miss out on this golden opportunity of exploring yourself, living your dream and expanding your vision और साथ ही साथ, be safe, wear your masks and sanitize yourselves क्यूंकि करोना अभी खतम नहीं हुआ है We are in this together and we'll get through this together For more about Ms. Himachal, stay tuned Thank you so much सिर्मोर के पॉंटा साहिब की दो चात्राएं अक्षिता व मुसकान सोमवार सुभार 9 बजे दिल्ली एरपोर्ट पहुँच गई है चात्रा अक्षिता और मुसकान ने बताया कि वह रविवार शाम रोमानिया एरपोर्ट पहुँची थी इसके बाद जब तक फ्लाइट भारत के लिए नहीं उड़ी तब तक उन्हें एक होटल में रखा गया और खाने पीने के साथ तमाम सुभिधाएं दी गई उसके बाद बिना किसी शुल्क लिए रुमानिया से हवाई जहास द्वारा दिल्ली एरपोर्ट तक पहुँचाया गया इस जोरान उन्होंने भारत सरकार का धन्यवाद किया अक्षिता ने बताया कि सोमवार शाम तक पॉंटा पहुँच जाएंगी उनके परीजन उनको दिल्ली लेने आ रहे हैं करमचारियों के धरना प्रदर्शन पर प्रतिबंद के दबाव के बावजूद पुरानी पेंशन बहाली की मांग को पूरा करवाने के लिए हम हर परिणाव भुगतने को तयार है ये बात सिर मौर्जिला अध्यक्ष सुरेंद्र पुंडीर ने कही उन्होंने कहा कि NPSEA अपनी मांग को रजसरकार के समक्ष सभी समवेधानिक माध्यम से रख चुका है पुण मांग को शांचे चक्रा-पाइए को सांस्थो यह इंए अधाकारियों के माध्यम से इस मान को लाते आ रहे हैं और अब पद्यात्रा के माध्यम से हमारे ये ही पियास हैं कि यह मांग समय करवाईज को यह साथ को वहार्वर्वरी को बहुत ही सौहार्थ पुन बारतलाप हमारा हुआ, उसमें इसंदे को संकेत इस परका गजरु मिले के मानने मुख्यमंत्री महदे हमारी मान को सकाराप पक ली रहे हैं, परन्तु किसी निशकर्ष पर नहीं पहुच पाए, अथा तीन मार्च को पुना एक बहुत पड़ी एतियासिक रे एतियम का शटर काट दिया, गनिमत ये रही कि चोर एतियम मशीन तक नहीं पहुच सके और केवल शटर ही काट पाए, पुलिस ने मौके पर पहुच कर बैंक में लगे CCTV फुटेज खंगाल कर जान शुरू कर दी है, उधर मामले की पुष्टी थाना प्रभारी धरंपुर र गाड़ादूरगा सोमवार को मंडिश शिवरात्री के लिए मंदिर से प्रस्थान कर गए, देव विश्नु नारायन बाइला वं गाड़ादूरगा इस बार अपनी जेठी हारधार के साथ मंडिश शिवरात्री के लिए रवाना हुए हैं, खास बात ये है कि इस बार मंगलवार दोपहर को घासनों से वे अपने रत में मंदिर शिवरातरी की और प्रस्थान करेंगे इसके अलावा वे मंदिर शिवरातरी में माधो राव के दर्बार में हाजिरी भरेंगे